नमस्कार दोस्तों कहते हैं कि इंसान को सपने देखना चाहिए और सपने हकीकत में बदलते हैं वैसे ही मेरा सपना भी हकीकत में बदला है मैं हनुमान जी का भक्त हूं हनुमान जी मेरा इस्ट है और दोस्तों एक चीज बताना चाहता हूं कि मैं जब यह कार सेवा हुई थी राम मंदिर आंदोलन के लिए जब पूरा इत्यास देखके मेरा मैं छोटा था तो बहुत मन विश्लित होता था और फिर कार सेवा में जब सब समय के साथ मैंने पैंटिंग का काम सुरू किया और पैंटिंग का काम भी ऐसा मिला जैसे भगवान की पैंटिंग यह सारी हनुमान जी क्रपा है हनुमान जी क्रपा से ही में यह पैंटिंग बनाता हूं और जून महिने में मुझे यह स्वपन में हनुमान जी ने प्रणा द कि एपैंटिंग कहा लगेगी कैसे लगेगी सब मैंने में रामायंण जी के छोड़ा हुआ है और मैंने सबस्क्राइब में आइंटिंग सबसे पहले सचा कि क्या करूं आथा पूरी रामान के बनाऊंगा पहले सोचा फिर उसके बाद नित्स में तो सारे प्र생ग नहीं आएंगे 208 पैंटिंग और 18rit होता है हमारे साधु महात्मा और सुधी करते हैं मैं भूहत पवितर होता है तो वह मैने पैंटिंग बनाने का निढक्टेय लिया और सबसे पहले मैंने को का स्केच किया और वो उसके सारे वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड किये और हर एक स्केच करने से पहले आदे पॉन गंटे गंटे सोचना पड़ता था क्या इसमें चीज बनाओं कैसे उस टाइम लग रहे होंगी प्रभू जब तक प्रभू की छवी मेरे मन में मेरे मन मस्तिक में नहीं नजर आती तब तक मैं पेंटिंग वो इसके फाइनल नहीं करता हूं भले इसके चार बार पाइक बिघारना वीडियो मिलें यह 108 पेंटिंग में बना रहा हूँ एक 8 पेंटिंग जो कि उसमें राम मंदिर राम दरबार बना हैं उसमें राजतिलक हुआ है और भगवान सी राम को राज्या पर जिक करके राजा बना दिया है तो मैंनेशिन बनाया है सब सब पहले मैं दिखाता हूँ क एक्सो आठी हमारी कैसे बनी है तो यह पुरा इसकेज करके और पुरा पैंटिंग फाइनल कि है इसकी बॉर्डर पे पुरा राम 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 लिखा है और ये सारा बनाने से थोड़ा संसित पूरा पंटिंग के बारे में दिखा देता हूं यह जैसे कि यग्गे से पहले यह से पहले जो की अत्री रिसी आते हैं दसरजी को यग्डि करवाते है बाल लिला होती है जन्म होता है बाल लिला जो काग भुसंड जी का बहुत फेमस प्रसंगे वह हुआ फिर शिक्सा हुई उसके बाद में वालमी की जी ताड़कावद अहलिया उद्धार अहलिया उद्धार फिर शिता सेमबर धनुस तोड़ना इस तरह से राम सिता वर्मला डालते हुए वन गमन और इसी तरह से जिसे निशाद राज से मिलना नदी पार करना केवट का एक-एक स्केच मैंने बहुत सोच केस और विचार करकर के मैंने इसकेच किया है यह भरत राम का मिलाव स्कावध्र यह मैंने सारे टाय्टल नीचे लिखे है कि सब्जेक्ट में क्या हो रहा है क्योंकि यह हमारे यूत है nagyãy Ό को किस तरह से हम उनको सरल तरीके से बता सके तो सबका टाइटल लिखा हुआ है और इसी कड़ी में जैसे की जटायों से प्रथम मिलन हैं सुर्पनखा की नाग काड़ते हैं लच्वन जी रावन के दर्बार में सुर्पनखा मारिच्व्रत और यह रावन सिता जी को उठा के अफ्रन करके ले जा रहे हैं जटायों के पंकर जाते हैं जटायों को अगनी सस्कार करते सब्री मता जोते बेर खाते हैं अपना वचन भूल जाते हैं और यहां वंदेवी का मिलना समुद्र टट पर आना इसी के साथ जाम्मंत जी जब सारे वानर बेट गए थे और किसी को पता ने था कैसे पार करेंगे तो जाम्मंत जी हनुमान जी को अपना बल याद दिलाते हैं तो वो मैंने इसमें बनाया परणधाम पहुचाना विविशन से मिलना मातस सीता को अपना विराट रूप दिखाना और यह अक्सेगुमार का वद मेगनात का ने बंदी बनाया ब्रहमास चलाकर और यह पुरी लंका को जलाना इस तरह से रामे स्वर जी की स्तापना करना विविशन का सरण में आना रा दालो गया था शुगरिव जी राक्सास को मार रहा है इस तरह हणुमान झेने दृमुक का वत किया है कुम्ब करन्ध का वद हुआ एक लम करन को जगाय था और शक्ति लगती है लश्मण जी को और जब मेगनात और लश्मन जी का यूधु होता थो वो सारे सस्त प्रणाम करके और चल जातेबी वापस तो ज्ञान हो जाता है कि भगवान है यहां मेगनात का थिसी के साथ साथ रवान का भेंकर युद्ध हुए उसके बाद में रवन्द रवण का बद वह यहां पर और फिर विविशन का राश्टिलक और अगनी परिक्सा मातिसृता की और यहां पर ren cross को वह बताते हैं के बाराम जी आने वाले हैं क्योंकि हनुमान जी ने चीता सजा ली थी और वह अगर नहीं आते एक दिन तो अपना सरीर को अगनी में जला लेते और यह लास्ट वाला है है भगवान की रपास हनुमान जी खौपासे एक कंड कि जगे और रही तो उसको यहां पर बताया है यह राम defending वรतमाने तो राम से के जन्म से पहले और राम के आज तक जो आज बाइस तारीकों मोदी जी जो घाटन करेंगे राम मंदीर का वह दिखाया है तो इसमें यह 500 साल के संगर्स के बाद में यह राम मंदीर के हमारे प्रभू विराजेंगे अपने घर में अपने इतने संगर्सों के बलजद जो कि पूरे वर्ड को रोसन करेंगा क्योंकि राम हिंदु के नहीं है सिर्फ सनातन धर्म के पूरे ॸ to सुर्य बनाया है पिछे और उसकी जो रोसनी से सारी अभा है ऽो पूरे वर्ड में पहलए जो इस ही इसके कारण मैंने यह राम मंदिर का एक सुनोवी पेंटिंग बनेई है और इसमे जो औरेंज कलर बाडर दिया है वो दो ख ऐसे हुआ है ऑरेंज पार बाडर का बाडर इसलिए दिया है क्योंकि हानुमान जी को निभा सिन्दूरी रंग पसन है और हनुमान जी तो पैंटिंग में है ये पर साथ साथ बॉर्डर में भी हनुमान जी विराज हुए है इसलिए मैंने ये शिंदुरी दिया है तो दोस्तों ये पैंटिंग मेरी अपने घर पढ़ा रहें हैं वहाँ विराजित होंगे उनका मंदिर का सिला नया से और यह पेंटिंग जो मैंने बने हैं यह सब मेरे दिल की इच्छा है और मुझे लगता कि वह पूरी होगी मुझे पूरा सयोग चाहिए आप लोग का मैंने मोदी जी को कॉंटेक्ट करने की बहुत कोशिश किये हैं और कैसे भी करके यह वीडियो उन तक पहुचे जिससे कि मैं अपना जो मैंने मेरा जीवन सफल हो जाए अगर राम मंदिर में पैंटिंग लगती है तो मेरे जिन्देगी सफल हो जाएगी पैंटिंग तो बहुत बनाएंगे जिन्देगी वर प्रहियर मेरी अनमौल जिन्देगी की निभी है आज तक मैंने जो भी काम किया है उन सबका निचोड़ है और मैंने पुरी स्रद्धा से भक्ति से पैंटिंग बने हैं सुपह चार बजे पांच बजे उठ उठके और इ इमेजिनेशन से पैंटिंग बने हैं तो मैं चाहता हूं कि यह मोदी जी को मैं देऊं और उनके माध्यम से राम मंदिर में लगे तो इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करें जिससे कि यह वीडियो वहां तक पहुचे जहां तक मैं पहुचाना चाहता हूं क्योंकि एक राम भक्त्य हैं मोदी और एक राम भक्त्य की इच्छा पूरी करेंगे मुझे यह पुरा विश्वास से मोधी जी की पास यह खबर पहुचेगी तो हो मेरी च्छा को पूरा करेंगे तो मैं आप लोगों से यही विंति कर रहा हूं प्रात्ना कर रहा हूं की ज्यादा स पूरिय करेंगे क्योंकि कहता हैं कि मोदी है तो मुम्किन है बाओ हनुमान जी क्रेपा हो तो महा मुमकिन है मतलब कि कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जो नहीं कर सकते हैं तो मैं हनुमान जी की चरणों मेर्भुसिर राम की चरणों में यह रखके और यह पेंटिंग का मैंने निर्मान किया है और मैं आप लोग से युतने भी सरादन धर्म को मानने वाले हैं जो हिंदूर पूरी कर सकते और मोदीजी पूरी कर सकते तो धन्याद दोस्तों मेरा यह बूंट सब्सक्ते अब जादस अब आपके उपर है हेड़ और हनुमान जी के उपर है राम जी के उपर है जैसी प्रभु की इच्छा होगी वो मुझे स्युकार होगी दन्यवाद जय हिंग जय भारत हिंद्व राष्ट जय सनातन धर्म जय स्री राम जय स्री राम जय स्री राम